गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन मैं आपका रजक सर। आज आपके लिए कक्षा पांचवी विषय हिंदी व्याकरण। सब टॉपिक है हमारा अनुस्वर, अनुस्वार। अनुस्वार जो बिंदी होती है स्वर के ऊपर, व्यंजन के ऊपर। तो चले आज हम देखते हैं अनुस्वार के कुछ नियम और अनुस्वार सीखेंगे। साथियों, बच्चों, ये है अनुस्वार। अनुस्वार उनका जो चिन्ह है, शिरोरेखा देकर ये जो लाइन है, इसे हम शिरोरेखा कहते हैं और उस शिरोरेखा के ऊपर एक बिंदी है। इस बिंदु को हम लोग अनुस्वार कहते हैं, अनुस्वार। और ये जो लाइन है, ये लाइन को हम लोग शिरोरेखा कहते हैं। आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। इस वीडियो का हमारा उद्देश्य है साथियों, बच्चों, आपको हमारा आइडिया, नॉलेज शेयर करना है। इस वीडियो के अंत में आप अनुस्वर के बारे में जान सकेंगे। नंबर टू, अनुस्वर के छोटे छोटे नियम भी हैं, इस नियम को आप जान पाएँगे। नंबर थ्री, अनुस्वर को सही सही व्यक्त कर सकेंगे। परीक्षाओं में, बातचीत पर, पेपर पर आप इसको सही ढंग से प्रयोग कर पाएँगे। बच्चों, शिरोरेखा एक शब्द है, इसे आपको जानना बहुत जरूरी है। शब्द के सर पर जो रेखा होती है उसे शिरोरेखा कहते हैं। जैसे यहाँ पर उदाहरण के तौर पर समझाया गया है, आम। आम एक शब्द है और उसके माथे पर, उसके सिर पर एक लाइन खींची गई है। इस लाइन को शिरोरेखा कहते हैं। जिस तरह यहाँ पर तीर देकर आपको दिखाया गया है शिरोरेखा क्या होता है। ये लेसन शुरू करने से पहले आपको कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट होनी चाहिए, शिरोरेखा की कॉन्सेप्ट होनी चाहिए। तो मुझे आशा है आप लोग इसको समझ चुके होंगे। अनुस्वार को सीखने से पहले आपको शिरोरेखा और पंचम अक्षर का ज्ञान होना चाहिए। पंचम अक्षर क्या है बच्चों, साथियों? पंचम अक्षर जैसे जिस तरह स्वर में आ आ इ ई उ ऊ री ए आई ओ औ अंग आ ये स्वर होते हैं। इसी तरह व्यंजन है क ख ग घ अंगा च छ ज झ इ ट ठ ड ढ ण त थ द ध न प फ ब म। तो यहाँ पंचम अक्षर है क ख ग घ, ये ग्रुप है। च छ ज झ इ एक ग्रुप है। ट ठ ड ढ अ एक ग्रुप है। तो बच्चों आप देख रहे हैं साथियों, यहाँ पर ट ठ ड ढ त थ द ध न प फ ब म ये ग्रुप है। पांच वर्णों का, पांच व्यंजनों का ग्रुप है और उस ग्रुप के अंत में जो अंगा या अणा ना म आता है। तो ऐसी स्थिति में जो पांचवा नंबर है उसे हम पंचम अक्षर कहते हैं। तो क्लियर हो चुका है आप लोगों को, मुझे आशा है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं।
बच्चों, अनुस्वार को सीखने के लिए इनके कुछ नियम हैं। पहला नियम, अनुस्वार का प्रयोग नास के व्यंजन के स्थान पर किया जाता है। अर्थात जो नाक की ध्वनि होती है तो जिस ध्वनि का हम नाक से इस्तेमाल करते हैं, उसके नाक के व्यंजन कहते हैं। और वो व्यंजन जब हम जिस व्यंजन के माध्यम से नाक से कहते हैं तो वो नास के व्यंजन कहलाता है। दूसरा नियम, य, र, ल, व तलविश मुदंती स दंती स हा के पहले आने वाले व्यंजन पर अनुस्वर का प्रयोग होता है। इसे ध्यान से, ध्यान देने वाली बातें ये है बच्चों, य, र, ल, व तलविश श, हा के पहले जो भी अक्षर आते हैं, अनुस्वर का प्रयोग होगा। अनुनासिक के स्थान पर अनुस्वर का प्रयोग होता है। नंबर थ्री जो रूल है, अनुनासिक है, यानी जो चंद्र बिंदु वाले शब्द हैं कभी कभी वहाँ पर चंद्र बिंदु हम लोग नहीं लगाकर बिंदु लगाते हैं, जिसे अनुस्वार कहते हैं। तो ऐसी स्थिति में वहाँ पर जगह की कमी के कारण तो हम लोग वहाँ अनुस्वार का प्रयोग करते हैं। चौथी जो नियम है, अनुस्वार का जो वास्तविक रूप है, जहाँ पर होना चाहिए, वहीं पर अनुस्वार का हम लोग प्रयोग करते हैं। जो वास्तविक रूप में होना चाहिए, जो फिक्स है तो ऐसी स्थिति में वास्तविक रूप में जहाँ होता है, वहीं होता है। नंबर पाँच, अन्य शिरोरेखा पंचम अक्षर व्यंजन का ज्ञान होना है, जो मैंने आपको ऊपर बता दी, बता चुका हूँ। तो अभी आगे बढ़ते हैं। बच्चों, मित्रों, यह अनुस्वार का प्रयोग नास के व्यंजन के स्थान पर किया गया है। नास के व्यंजन ऐसा जो वर्ण है, अक्षर है, जो नाक की ध्वनि उत्पन्न करती है। जब हम कहते हैं तो नाक की ध्वनि उत्पन्न होती है और नाक का सहारा लिया जाता है। नाक से थोड़ा सा ध्वनि आती है। तो जैसे यहाँ पर ग प्लस अंगा हलंत प्लस ग तो गंगा इक्वल टू गंगा, बराबर गंगा हुआ है। तो ऐसी स्थिति में देखिए क, ख, ग, घ, अंगा अंगा का प्रयोग हम ना करके ऊपर में बिंदी लगाई गई है, उस बिंदु को हम लोग अनुस्वार कहते हैं। इसी तरह शंख शंख स प्लस अंग हलंत प्लस ख। देखिए यहाँ पर अंग जो है वो बन गया है बिंदु, बिंदी। तो देखिए क, ख, ग, घ, अंग, तो ये वर्ण के पचवा नंबर है, पंचम अक्षर आप अनुस्वार में तब्दील हो गई है। तो ऐसी स्थिति में हम अनुस्वार का प्रयोग करते हैं। जैसे यहाँ है चंचल, च प्लस इया, च प्लस ल, तो चंचल, चंचल में जो इया है वो पंचम अक्षर है, चा छा जा झ इया के जो वर्ण के जो ग्रुप है, व्यंजन के जो ग्रुप है, चा के जो ग्रुप है, उस ग्रुप का जो अंतिम अक्षर है, पांचवा अक्षर है, पंचम अक्षर इया, इया बन गया अनुस्वार और चंचल बन गया। इसी तरह दंत, जो दंत है, द प्लस आधा न प्लस त, तो आधा न जो अनुस्वार का काम कर रहा है, जो त थ द ध न, देखिए त थ द ध न एक वर्ण का ग्रुप है, पांच अक्षर का ग्रुप है, पहला अक्षर त, दूसरा ध, तीसरा द, ध, न, अंतिम अक्षर पंचम अक्षर न है। तो ऐसी स्थिति में जब पंचर, पंचम अक्षर अनुस्वार के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। अब देखिए उसके नीचे में कुछ उदाहरण दिया, घंटा, इसी तरह घंटा भी है, पंचम भी है, ये सही है, कंठ है, ये सही है, चंपा, ये सही शब्द है। तो कंठ यहाँ पर जो दिखाया गया है वो गलत है, चंपा जो यहाँ लिखा है ये गलत है। तो ऐसी स्थिति में चंपा नहीं लिखते हैं, कंठ नहीं लिखते। कंठ जो सही रूप है आपको बाईं तरफ दिखाया गया, घंटा, पंचम, कंठ, चंपा, ये सही रूप है लिखने का। अब आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, ध्यान से देखिए। य र ल व तलवेश मुदंती स दंती स हा व्यंजन से पहले आने वाले स्वर या वा व्यंजन पर अनुस्वार का प्रयोग होता है। जैसे कि यहाँ पर उदाहरण के रूप में आपको दिखाया गया है श अनुस्वार योग, तो या के पहले स आया है, तो या जो रूल है नियम के आधार पर या के पहले जो स व्यंजन आया है वहां पर अनुस्वार का प्रयोग हुआ है। इसी तरह या, या के पहले फिर स आया है संयम, संयुक्त। इसी तरह र, रा के पहले स आया है वहां अनुस्वार का प्रयोग हुआ है। इसी तरह ल, ला के पहले स आया है संलग्न। फिर इसी तरह संवहन, व, वा के पहले स आया है तो अनुस्वार का प्रयोग हुआ है। इसी तरह अंश, स आया है तलवेश्य, तो वहां पर जो अक्षर आया है पहला अक्षर अ, आ में आ स्वर पर अनुस्वार का प्रयोग हुआ है। तो आपको इस नियम को याद कर लेना है बच्चों, साथियों, बहुत ही सरल है। एक बार आप याद कर लेंगे तो आप जीवन में नहीं भूलेंगे, आपकी गलती होने की गुंजाइश बहुत कम रहेगी। तो हम आगे बढ़ते हैं बच्चों, देखते हैं साथियों, अनुनासिक के स्थान पर अनुस्वार का प्रयोग होता है। जैसे ई, ई, उ, उ, ओ, औ की मात्रा में, यहाँ पर नहीं नहीं में ई की मात्रा है और यहाँ पर चंद्र बिंदु होनी चाहिए, अनुनासिक चिन्ह होना चाहिए, लेकिन यहाँ जगह ना होने के कारण, स्थान की कमी के कारण यहाँ पर अनुस्वार का प्रयोग किया गया है। इसीलिए यह रूल है, अनुनासिक के स्थान पर अनुस्वार का प्रयोग होता है। इसी तरह में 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 में, मैं, यहाँ पर अनुस्वार का प्रयोग किया गया है, क्योंकि अनुनासिक चिन्ह का स्थान पर अनुस्वार का प्रयोग हुआ है, क्योंकि अनुनासिक चिन्ह का चिन्ह लगाने की जगह नहीं है। मैं मैं, क्यों करेंगे? ए, आई, ओ, औ की जब मात्रा आते हैं तो वहाँ पर हम लोग अनुस्वार का प्रयोग करते हैं। ई ई, उ उ, ओ, औ, ए, आई, ओ, औ की जब भी मात्रा आते हैं, अनुनासिक के स्थान पर अनुस्वार का प्रयोग होता है और इसमें ध्वनि में कोई बदलाव नहीं होंगे, प्रोनाउंसिएशन सेम रहेगा। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। यदि पंचम अक्षर पंचम अक्षर क्या क्या है मैंने बताया, का, खा, गा, घ, अंगा, उसके बाद चा, छा, जा, जा, इया, ट, ठ, ड, ढ, अणा, त, थ, द, ध, ना, प, फ, ब, ब, मा। ये यदि पंचम अक्षर य व ह के पहले आता है, आपको याद रखना है बच्चों, य व ह के पहले आता है पंचम अक्षर, तो अनुस्वार का प्रयोग नहीं होगा, अनुस्वार का प्रयोग नहीं करना है। उदाहरण के रूप में मान लीजिए पुण्य, यहाँ पर या के पहले, या के पहले पंचम अक्षर आया है, त, ट, ठ, ड, ढ, अ, तो इसी तरह समन्वय, कोऑर्डिनेशन, समन्वय वा के पहले, वा के पहले आधा न यानी त, थ, द, ध, न पंचम अक्षर आया है, ता के ग्रुप के, त वर्ण के ग्रुप के पंचम अक्षर ना आया है, इसीलिए यहाँ पर अनुस्वार का प्रयोग नहीं होगा। बच्चों ध्यान रखिए साथियों, यहाँ पर अनुस्वार का प्रयोग नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर य व हा के पहले पंचम अक्षर आया है। तुम्हें, तू म है, हा के पहले माँ आया, पापा पापा माँ, पा के ग्रुप के जो पंचम अक्षर है माँ, वो आधा माँ आधा ना, यहाँ अणा, तो ऐसी स्थिति में हम लोग अनुस्वार का प्रयोग नहीं करते हैं। ये नियम है, इसे याद कर लीजिए, बहुत ही सरल है, बस एक दो नियम है। अब आगे बढ़ते हैं, बहुत ही इजी है अनुस्वार। जिन शब्दों में पंचम अक्षर दो बार लगातार व जॉइंट हो तो वहाँ अनुस्वार का प्रयोग नहीं होगा। जिन शब्दों में पंचम अक्षर द्वितीय या संयुक्त हो तो वहाँ अनुस्वार का प्रयोग नहीं होगा। बच्चों साथियों इसे ध्यान रखिए, इसे भूलिए मत, बस आप नियम याद कर लीजिए, आप आसाम से कर पाएंगे, आप दूसरों को भी बता पाएंगे। आप सीख पाएँगे, बहुत ही आसान है। इस तरह उदाहरण के रूप में सम्मान सम्मान में आधा माँ और माँ, पूरा माँ, दो बार माँ आया है। इसी तरह ज, आधा न, म, और यहाँ पर देखिए आधा न और माँ दोनों ही पंचम अक्षर है। ना भी पंचम अक्षर है, त, थ, द न, पा, फ, ब, म, तो दो बार आया है। यहाँ सम्मान में भी दो बार आया पंचम अक्षर, और जन्म में भी पंचम अक्षर दो बार आया है। सम्मति में भी दो बार माँ का प्रयोग हुआ है। इसीलिए जब पंचम अक्षर दो बार आता है लगातार, तब हम लोग अनुस्वार का प्रयोग नहीं करते हैं। इस नियम को याद कर लीजिए, बहुत ही सरल है बच्चों, आप कर पाएँगे। तो ये सीखना है आपको। अब आगे चलते हैं। तो बच्चों, आपको क्लास कैसा लगा? अब मुझे आशा है कि आपको अच्छा ही लगा होगा। तो आप इसका लाइक कीजिए इसको वीडियो को, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए अगर आपको अच्छा लगा है तो। तो हम फिर नए वीडियो के साथ आपको लेके आएँगे नए चीज़ हिंदी के, आपके सारे डाउट क्लियर करेंगे। जय हिंद, जय भारत। स्वस्थ रहिए, घर पे रहिए और अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।